Journalism वो चीज़ है जो लोकतंत्र को चलाए रखने के लिए ज़रूरी है। ये कोट दिया है American broadcast journalist Walter Cronkite ने। Hey everyone, I am Ananya Srivastava and welcome to our YouTube channel V for Vinnovative. वैसे देखा जाए तो एक journalist होना अपने आप में किसी adventure से कम नहीं होता। लोगों तक न्यूज़ पहुंचाना, उन्हें बताना कि दुनिया में उनके आसपास क्या क्या चीज़ें हो रही हैं, वो भी पूरी honesty के साथ, ये एक journalist की सबसे बड़ी responsibility होती है। और आज मैं ऐसे ही एक फेमस और लोगों के पसंदीदा journalist की सक्सेस स्टोरी और लाइफ स्टोरी के बारे में बात करने वाली हूँ। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगी Indian journalist Sudhir Chaudhary sir की। और अगर ये आपके फेवरेट हैं तो फिर तो ये वीडियो एकदम आखिरी तक देखना आपका बिल्कुल बनता ही है।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करो, hit the bell icon and select all. So let's start.
नमस्कार, डीएनए में आपका स्वागत है। मैं हूं sudhir chaudhary. <laughs>
जी न्यूज पर दिखाए गए जिहाद के सच से अब पाकिस्तान भी बुरी तरह तिलमिला गया है। पाकिस्तान में बैठकर जो लोग यहां के लोगों को रिमोट कंट्रोल से चला रहे थे, अब वो परेशान हो रहे हैं और यही वजह है। और इस समय हमारे साथ हैं भारत के विदेश राज्य मंत्री और भारत के पूर्व सेना प्रमुख general V K Singh.
Sudhir Chaudhary sir एक Indian journalist, news anchor, Zee News के एडिटर इन चीफ और एक मीडिया पर्सनालिटी हैं। जी न्यूज़ का prime time show D N A यानी कि डेली न्यूज़ एंड एनालिसिस ये होस्ट करते हैं। और जब भी डीएनए की बात छिड़ती है, सबसे पहला चेहरा आपके सामने आता होगा तो वो sudhir सर का ही आता होगा। sudhir सर का जन्म सात जून उन्नीस सौ चौहत्तर में हरियाणा के पलवाल डिस्ट्रिक्ट के होटल टाउन में हुआ था। इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन दिल्ली यूनिवर्सिटी से पूरी की इन बैचलर ऑफ आर्ट्स और अपनी ग्रेजुएशन ख़त्म करने के बाद इन्होंने एडमिशन लिया Institute of Mass Communication New Delhi में, जहां से इन्होंने जर्नलिज्म में डिप्लोमा डिग्री हासिल की। sudhir सर एक ब्राइट स्टूडेंट थे और बचपन से ही अपनी पढ़ाई में ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे। अपने स्कूल और कॉलेज डेज में ये अक्सर डिबेट कॉम्पिटिशन्स में पार्ट लिया करते थे और ये चीज़ आज उनके शो होस्ट करने के स्टाइल और अपनी बातों को किसी के सामने बड़ी ही शालीनता से रखने के स्टाइल में नज़र आती है। sudhir chaudhary सर ने अपना career as a journalist start किया था साल उन्नीस सौ तिरानवे में जी न्यूज़ से और इसी समय में जी न्यूज़ लॉन्च हुआ था और इसने भी काम करना चालू किया था। इन्होंने जी न्यूज़ ज्वाइन किया था न्यूज़ एंकर के रूप में और बहुत सारी लीडिंग न्यूज़ स्टोरीज इन्होंने कवर की थी, जैसे कि दो हज़ार एक इंडियन पार्लियामेंट अटैक और कारगिल वॉर। इतना ही नहीं, वो उस टीम के साथ थे जिन्होंने कवर की थी Islamabad meeting between Atal Bihari Vajpayee and Pervez Musharraf post the terrorist attack. इन्होंने सहारा समय में थोड़े समय के लिए काम करने के बाद इंडिया टीवी ज्वाइन कर लिया था। वहाँ भी उन्होंने थोड़े टाइम के लिए काम किया था और फिर एडिटर इन चीफ की पोस्ट में लाइव इंडिया ज्वाइन किया। साल दो हज़ार बारह में उन्होंने वापस जी न्यूज़ ज्वाइन किया एडिटर इन चीफ की पोस्ट पर और तभी से ही जी न्यूज़ का popular prime time show D N A ये होस्ट करते आए हैं। साल दो हज़ार पंद्रह में sudhir सर को Ramnath Goenka award for excellence in journalism से सम्मानित किया गया था हिंदी ब्रॉडकास्टिंग की कैटेगरी में। और तो और उन्हें दिल्ली गैंग रेप विक्टिम के फ्रेंड का इंटरव्यू लेने के लिए भी अवार्ड से सम्मानित किया गया था। इनकी पर्सनल लाइफ की बात करूं तो ये एक हिंदू जाट फैमिली से हैं। इनकी शादी हुई है नीति चौधरी से और इन दोनों का एक बेटा है। जितने रुपए में शायद आप अपनी बैचलर्स और मास्टर्स डिग्री कंप्लीट कर लें, उतनी इनकी एक मंथ की सैलरी है। sudhir सर की पर मंथ की सैलरी है रुपीस ट्वेंटी फाइव लैक्स। अब हमारे मीडिया में कोई बहुत ही ज़्यादा अच्छे पोजीशन पर हो और फेमस हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता है कि वो किसी क्रिटिसिज्म या फिर कंट्रोवर्सी का पार्ट ना हो। वैसे ही sudhir सर ने भी काफ़ी कंट्रोवर्सीज झेली हैं। साल दो हज़ार सात में लाइव इंडिया ने एक स्टिंग ऑपरेशन किया था उमा खुराना पर, जो कि सर्वोदया कन्या विद्यालय की टीचर थी और उन्हें दलाल कहा था जो स्टूडेंट्स को प्रोस्टिट्यूशन में फोर्स कर रही थी। इसका नतीजा ये रहा कि उमा को लोगों की भीड़ में पीटा गया और इसके बाद उमा को जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया गया था। तब sudhir chaudhary लाइव इंडिया के सी ई ओ थे और उन्होंने कहा था कि पूरा स्टिंग ऑपरेशन जो था वो फेक नहीं था, लेकिन हाँ उसमें कुछ वीक लिंक्स ज़रूर थी। इसके बाद कोर्ट ने उमा खुराना को जाने दिया और फिर उमा ने अपनी कंप्लेंट भी वापस ले ली और ये मैटर जो था वो सेटल हो गया। साल दो हज़ार बारह में जबरन वसूली यानी कि एक्सटॉर्शन के केस में sudhir chaudhary सर और उनके कलीग समीर आलूवालिया सर को अरेस्ट कर लिया गया था और ये कंप्लेंट फाइल की थी कांग्रेस एम पी और बिजनेसमैन नवीन जिंदल ने। जिंदल ने आरोप लगाया था कि दोनों जर्नलिस्ट ने रुपीस हंड्रेड करोड़ वसूले हैं वर्थ ऑफ एडवर्टाइजमेंट्स उनकी कंपनी से in exchange for dropping stories that linked the Jindal group with the Colgate scam. इतना सब हो जाने के बाद sudhir सर को और समीर सर दोनों को ही चौदह दिन के लिए जुडिशियल कस्टडी में भेजा गया था तिहाड़ जेल में और उसके बाद बेल पर इन्हें छुड़वाया गया। फिर ब्रॉडकास्ट एडिटर्स जो एसोसिएशन है उन्होंने sudhir chaudhary को सस्पेंड कर दिया था और दो हज़ार सोलह में जुलाई के महीने में सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया था चौधरी और आलूवालिया को कि वो अपने वॉइस सैंपल्स भेजे इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को टू फर्दर the investigation. और फाइनली साल दो हज़ार अठारह में जिंदल ने अपना केस वापस लिया और इस केस की रिपोर्ट क्लोज हो गई। केवल इतना ही नहीं, sudhir सर ने तृणमूल एम पी महुआ मोइत्रा को एक्यूज भी किया था कि मोइत्रा ने ट्रूमैन लॉन्गमैन की स्पीच चुराई है, प्लेगराइज की है, pointing out early signs of fascism in India, जबकि लॉन्गमैन और मोइत्रा दोनों ने ही कहा था कि उन्होंने स्पीच नहीं चुराई। ये सब चलते हुए महुआ मोइत्रा ने sudhir chaudhary के अगेंस्ट क्रिमिनल डिफेमेशन का केस फाइल किया था, जिसके बाद अपने डेली प्राइम टाइम शो पर उन्होंने ये एक्सेप्ट किया था कि महुआ की स्पीच का केवल एक पार्ट ही ब्रॉडकास्ट हुआ है एंड शोड his regrets. अब मैं आपको इनके बारे में कुछ ऐसी चीजें बताती हूँ जो शायद ही आपने कभी सुनी होंगी।
Sudhir sir के favourite actor Amitabh Bachchan sir और अक्षय कुमार हैं। इनकी फेवरेट सिंगर लता मंगेशकर जी हैं और इनके फेवरेट पॉलिटिशियन हमारे honourable prime minister Narendra Modi sir हैं। इनको पढ़ने का और ट्रैवलिंग का बहुत शौक है। sudhir सर का एम था कि उन्हें सिविल सर्विस एग्जामिनेशन क्रैक करना था, जबकि तीन बार इंटरव्यू देने के बाद भी वो U P S C, C S C crack नहीं कर पाए। लेकिन आज sudhir chaudhary वो एक नाम है जिन्हें कोई नहीं जानता होगा, ऐसा कम ही होगा। अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करो, hit the bell icon and select all. मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Bye bye.